So hey guys, good morning, कैसे हैं आप सब? मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं Medicine king. तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे आज Dermaz KT5 cream के बारे में। तो Dermaz KT5 एक बहुत ही मशहूर ब्रांड है और आपको इजीली आपके शहर में कहीं भी मिल जाएगा। तो गाइस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए गाइस वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो गाइस आजकल जो फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा फैला है, जिसको हम दांत खाज खुजली बोलते हैं, एक्जिमा, फोड़े फिंसी हो जाते हैं, तो उनके लिए एक रामबाण इलाज है ये Dermaz KT5 cream. तो आज हम इसके इस्तेमाल भी और भी जानेंगे, इसके और विभिन्न कौन-कौन से इस्तेमाल हैं वो इस वीडियो में आज जानने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे Dermaz की ब्रांडिंग है और इस प्रोडक्ट को बनाती है मेडले, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और 15 ग्राम में ये प्रोडक्ट आता है और यहाँ पर उन्होंने खुद मेंशन किया है dermatitis, fungal infection, skin infection. और यहाँ पर 93 रुपीज़ इसका एमआरपी है और एक जेनरिक ब्रांड है। यहाँ पर फोटो से आप देख सकते हैं, अगर आपको ये प्रॉब्लम्स होती हैं तो इनमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे दांत खाज, फोड़े फिंसी, एक्जिमा और गुप्तांगों की खुजली वगैरह त्वचा विभिन्न समस्याओं में बहुत ही आकर्षक ये क्रीम है। चलिए अब बात कर लेते हैं और इसके इस्तेमाल के बारे में। तो दोस्तों आप किसी प्रकार की सोराइसिस हो या फिर एक्जिमा हो या फिर लाइकेन बैक्टीरियल संक्रमण हो, तो उन कंडीशंस के लिए Dermaz KT5 बहुत ही इफेक्टिव क्रीम है। और इसके इस्तेमाल जैसे कि फोड़े फिंसी या फंगल इन्फेक्शन, किसी प्रकार का दांत खाज खुजली या फिर आपके फेस के ऊपर सेहुआ हो जाते हैं, वाइट स्पॉट बन जाते हैं, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम ये प्रोडक्ट करता है। और इसके इस्तेमाल जैसे कि कैंडिडा संक्रमण या फिर किसी प्रकार की पेनिस इन्फेक्शन या आपके गुप्तांग में किसी प्रकार की इन्फेक्शन हो जाती है तो उसमें भी लगा सकते हैं। ज़्यादातर मेल में हो जाती है तो उन कंडीशंस के लिए ये बहुत ही इफेक्टिव है। और इसके इस्तेमाल जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, खुजली होती है पूरी बॉडी में, या फिर गोल गोल चकत्ते बन जाते हैं बॉडी के ऊपर या हाथ के ऊपर या फेस के ऊपर बन जाते हैं, तो इस प्रकार की कई बार पेशेंट्स को दाद हो जाती है, तो ये बिल्कुल जड़ से ठीक करने में बहुत ही इफेक्टिव प्रोडक्ट है। तो एक्जिमा में बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाता है ये। और दोस्तों इसका इस्तेमाल जैसे कि आपके अगर बाल झड़ने लगते हैं, बीच बीच में स्पॉट बन जाते हैं बालों के, बाल टूटने लगते हैं, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों, क्योंकि इसमें कीटोकोनाजोल भी है, क्लोबेटासोल, जेंटामाइसिन वगैरह भी है। तो इसमें ऐसे कई कंटेंट हैं जो आपके जो स्कैल्प होता है बालों का, उसकी वजह से बाल झड़ने लगते हैं, तो उसमें भी अप्लाई आप इस क्रीम को कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखेंगे हैं। मैक्सिमम इसको 10 दिन तक अप्लाई करें तो आपकी जो दांत खाज खुजली है, जो इन्फेक्शन है, बिल्कुल ठीक हो जाएगी जड़ से। तो गाइस हम इसको एक बार खोल के देख लेते हैं किस प्रकार की पैकिंग है इसकी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी सी पैकिंग है। इसको लगाने वाली जगह पर बहुत ही अच्छे मल के लगाना है, जिससे ये बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाए, सूख जाए। उसके बाद ही आप सूखने के बाद ही इसको मतलब रब रब करते करते जिसमें सूख जाए, फिर आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखेगा। तो ये सुबह शाम आप लगा सकते हैं। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे तो ईचिंग, खुजली वगैरह आपको इस क्रीम के दिख सकते हैं, उल्टे साइड इफ़ेक्ट होंगे इसके।
तो I hope दोस्तों आपको रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।